गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी अच्छे से होंगे। उम्मीद करती हूँ खूब अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। चलिए बच्चे, आज की worksheet हम सॉल्व करते हैं जो कि क्लास एट्थ CLASS 7th की है। सब्जेक्ट क्या है? हिंदी है। worksheet नंबर 15 है। डेट ज़रूर मेंशन करेंगे बेट-, बेटा, क्योंकि 17 नवंबर का है ये। कक्षा अध्यापक का नाम मेंशन करेंगे और अपना नाम तो ज़रूर मेंशन करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। ओके, पापा खो गए नामक नाटक से लिए गए संवाद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो हम आज एक नाटक पढ़ेंगे, उसमें जो संवाद हुआ है पापा खो गए नामक नाटक है, उसमें किए गए जो संवाद है उससे रिलेट क्वेश्चन आंसर है, वही हम सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पेड़, लेकिन चिट्ठी जिसे लिखी गई हो लाल ताऊ उसे ही पढ़नी चाहिए। वह प्राइवेट होती है, प्राइवेट। लेटर बॉक्स, मैं कहाँ किसी की चिट्ठी पास रख लेता हूँ, जिसकी होती है उसे मिल ही जाती है। किसी की गुप्त बातें मैं कब बाहर निकाल, निकलने देता हूँ। गुप्त मतलब ऐसी बातें जो छुपा के रखी जाएं, ठीक है। वह मुझे, वह मुझ तक ही रहती हैं, इसलिए तो मुझे अपना बहुत महत्व लगता है। यानी कौन बोल रहा है? ये लेटर बॉक्स बोल रहा है, ठीक है। आदमी, आदमी कह रहा है मैं बच्चा उठाने वाला हूँ, दूसरा कोई काम करने की मेरी इच्छा नहीं होती। अभी थोड़ी देर पहले एक घर से यह लड़की उठाई है मैंने। गहरी नींद सो रही थी, अब तक उठी नहीं, उठेगी भी नहीं, क्योंकि मैंने इसे थोड़ी बेहोशी की दवा जो दे दी है। अब मुझे लगी है भूख। कौन बोला? ये आदमी बोला। दिन भर कुछ खाने का वक्त ही नहीं मिला, पेट में जैसे चूहे दौड़ रहे हैं। चूहे दौड़ रहे हैं, चूहे दौड़ रहे हैं का मतलब बहुत ज़्यादा भूख लगी। जब हमें भूख लगती है तो हम अपनी मम्मी के पास जाते हैं, मम्मी मम्मी पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, जल्दी से खाना दीजिए, है ना, ऐसा बोलते हैं ना। फिर कह रहे हैं तो ऐसा किया जाए कि इसे यहीं लिटाकर अपने ज़रा कुछ खाने की तलाश करें, देखे कुछ मिल जाए। इतनी रात गए यहाँ इस वक्त अब किसी का आना मुमकिन नहीं है, यानी इतनी रात हो गई है, अब यहाँ पर कोई आ नहीं सकता। तो ये सारी बातचीत जो संवाद अभी हमने पढ़ा बेटा, इसके नीचे क्वेश्चन आंसर दिए दे रखे हैं। तो क्वेश्चन क्या है बेटा कि यहाँ लाल ताऊ किसे कहा गया है और क्यों कहा गया है? तो बेटा लाल ताऊ किसे कहा गया है? लाल ताऊ लेटर बॉक्स को कहा गया है, ठीक है। क्या कहा गया? लेटर बॉक्स को कहा गया है। दूसरा क्वेश्चन क्या है बेटा आपका, संवाद को पढ़कर आपको क्या लगता है यहाँ क्या हुआ होगा? अभी हमने क्या पढ़ा बेटा संवाद में, क्या कि एक लड़की को बच्चा चोर ने चुराया है ना। संवाद को पढ़कर ऐसा लगता है कि यहाँ बच्चा चोर है जो कहीं से एक बच्ची चुरा कर लाया है जो अभी सो रही है, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या है बेटा कि बच्चा उठाने वाले आदमी ने लड़की को कहाँ से उठाया था? तो कहाँ से उठाया था ये देखिए, उसके घर से उठाया था ना, ये देखिए, घर से। तो आप क्या लिखेंगे इसका आंसर बेटा कि तीसरे का बच्चा उठाने वाले आदमी ने लड़की को उसके घर से उठाया था। कहाँ से उठाया था? उसके घर से उठाया था। आगे का क्वेश्चन देखते हैं कि पेट में पेट में चूहे दौड़ रहे हों, इस वाक्य से आप क्या समझते हैं? तो अभी मैंने क्या बताया बेटा कि जब हमें भूख लगती है तो हम अक्सर करके बोलते हैं, अरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ बेटा कि पेट में चूहे दौड़ने का मतलब बहुत जोर से भूख लगना है। ठीक है, आगे चलते हैं। बच्चे उठाने वाले लोगों से आप अपनी रक्षा कैसे कर सकते हैं, सोच कर लिखिए। तो बेटा आज का ज़माना ऐसा चल रहा है कि हर किसी को बहुत अवेयर रहना है, जागरूक रहना है, बच्चे भी बहुत चोरी होते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर मैंने ये लिख रखा है, लेकिन आपके अंदर हो सकता है आपके पास कोई बहुत सारे आइडियाज़ हों कि आप कैसे अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं, तो वो भी यहाँ पे आप लिख सकते हैं। बच्चे उठाने वाले लोगों से अपनी रक्षा करने के लिए हमें हमेशा इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि छोटे बच्चों को कभी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। और छोटे बच्चे अनजान व्यक्तियों यानी जो अजनबी होते हैं उनसे तो बिल्कुल ही दूर रहना चाहिए। छोटे बच्चों को माता-पिता का मोबाइल नंबर और घर का एड्रेस ज़रूर याद करना कराना चाहिए। ठीक है बेटा, ताकि ज़रूरत पड़ने पर उसका इस्तेमाल कर सकें। अक्सर करके बच्चों का घर का ना एड्रेस पता होता है, ना ही मोबाइल नंबर याद होता है। मुझे लगता है कि बेटा बच्चों को तो ये हर हाल में याद होना चाहिए। कहीं आप रास्ता भटक जाओ या कोई आपके साथ ट्रेजेडी हो जाए तो आप फटाक से फ़ोन कर सकते हो या किसी से मदद ले सकते हो कि आप फ़ोन फ़ोन दे दीजिए, मुझे अपने पापा के पास, मम्मी के पास कॉल करनी है। तो ये दो चीज़ तो मस्ट होनी चाहिए, सब किसी हर हर बच्चे को याद होनी चाहिए। ठीक है, और आपके पास भी बहुत सारे आइडियाज़ होंगे बच्चे, तो आप ज़रूर लिखिएगा उसे। ठीक है, अब यहाँ पे एक एक्टिविटी दे रखी है बेटा, गतिविधि है कि आपसी सुरक्षा हम कैसे कर कर सकते हैं, आपसी सुरक्षा हम कैसे कर सकते हैं, इस विषय पर अपने माता-पिता, अभिभावक या आस-पड़ोस के लोगों से बातचीत करके एक योजना बनाकर दोस्तों के साथ चर्चा करना, ये एक्टिविटी आपने करनी है। ठीक है, आप इकट्ठे होंगे, अपने दोस्तों के साथ बात करेंगे, सब फिर इकट्ठे बैठेंगे कि आपके मम्मी पापा ने क्या बताया, आपके मम्मी पापा ने, तो इस तरह से बैठ के आप चर्चा करेंगे। जब आप सर्किल में बैठ के ग्रुप में बातें करेंगे, चर्चा करेंगे, तो बहुत अच्छी अच्छी बातें निकलेंगी। ठीक है, तो बच्चे ये सारी worksheet, जो भी worksheet मैंने आपको समझाई, आप इसे अपनी कॉपी में करके फटाक से अपनी सब्जेक्ट टीचर के साथ भेज देंगे। ठीक है, बाय बेटा, ओके बाय।